Guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। जैसे कि वीडियो के टाइटल में आपने देखा कि आज हम DSSSB के बारे में डिस्कस करेंगे। आपको इंपॉर्टेंट Books भी बताएंगे, strategy भी बताएंगे, कट ऑफ भी बताएंगे और भी हम इस पर काफ़ी डिस्कशन करेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं DSSSB की। बात करते हैं हम सबसे पहले इसमें एज लिमिट की। PRT के लिए ये थर्टी इयर्स रहती है, ठीक है। PRT के लिए एज लिमिट थर्टी है और ये ऑनलाइन एग्ज़ाम है। नेगेटिव मार्किंग होती है इसमें, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग है, one by four negative marking है। इसका मतलब ये है कि अगर आपने फोर क्वेश्चन रॉन्ग अटैम्प्ट किए हैं तो एक राइट कट हो जाएगा आपका, मतलब ज़ीरो पॉइंट टू फाइव होती है। अगर हम syllabus की बात करें इसमें तो एज लिमिट की बात हो गई जो थर्टी ईयर्स रहेगी, ऑनलाइन एग्जाम है, नेगेटिव मार्किंग वन बाय फोर है इसमें। इसमें आपके एग्जाम में पार्ट ए और पार्ट बी होंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पार्ट ए सभी के लिए कॉमन होगा। DSSSB prt की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो पार्ट ए में जो आपका, अ, सब्जेक्ट्स रहेंगे वो सबसे फर्स्ट सब्जेक्ट है आपका जीके, जिसमें आपके करंट अफेयर्स भी हैं। सेकंड है आपका मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। जिसके ट्वेंटी क्वेश्चन जीके करंट अफेयर्स के होंगे, ट्वेंटी क्वेश्चंस मैथ के होंगे, ट्वेंटी क्वेश्चंस रीजनिंग के होंगे, ट्वेंटी क्वेश्चन हिंदी के और ट्वेंटी क्वेश्चन ही इंग्लिश के होंगे। मतलब टोटल आपके कितने क्वेश्चंस होंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। कितने क्वेश्चंस होंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस, और हंड्रेड ही मार्क्स के होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। अब बात करते हैं हम आपके पी आर इसके PRT में जो पेपर है उसके पार्ट बी की। पार्ट बी में आपका सीडीपी होगा और पैथोलॉजी होगी, ठीक है। क्या होगा हमारा, सीडीपी और पैथोलॉजी।
सीडीपी और पेडागॉजी आपका जो होगा वो हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे इसमें भी और हंड्रेड ही मार्क्स के होंगे, ठीक है। Hundred questions, hundred marks, okay. मतलब टोटल आपके दो पार्ट होंगे। पार्ट ए में आपके फाइव सब्जेक्ट होंगे जो ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे और टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, हंड्रेड मार्क्स के होंगे। पार्ट बी में सी डी पी पेडालॉजी आ जाती है जो कि आपके हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे। मतलब टोटल हम कह सकते हैं ये पेपर जो है आपका कितने मार्क्स का है, टू हंड्रेड मार्क्स का है, ठीक है। अब बात करते हैं हम इसके Books की। तो बात करते हैं हम पार्ट ए और पार्ट बी के syllabus की। Part A and part B के syllabus की। syllabus में आपको किस बुक से प्रिपरेशन करनी है वो भी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जीके की और करंट अफेयर्स। इसमें जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर हैं उनके according current affairs four to five marks के पूछे जाते हैं। बाकी जीके तो आपका इतना है कि आप कितना भी पढ़ लो कम ही कम है, तो आप इसकी प्रिपरेशन लूसेंट से भी कर सकते हैं और बाकी जो भी आपको बेटर लगती हो आप उससे जीके और करंट अफेयर्स कर सकते हैं। दूसरी है आपकी इंग्लिश। एक बुक आती है इंग्लिश के लिए प्लिंथ पैरामाउंट, आप उसे उससे कर सकते हैं, अच्छी बुक है, अच्छे से दे रखा है। नेक्स्ट है आपका हिंदी। इसके लिए आप चाहें तो लूसेंट भी देख सकते हैं, बाकी एक आदित्य पब्लिकेशन आती है, आप उससे भी प्रिपरेशन कर सकते हैं, आदित्य पब्लिकेशन से भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। मैथ्स आप आर एस अग्रवाल से कर सकते हैं, प्रिपरेशन लेवल की अच्छी बुक है। बाकी बची रीजनिंग, रीजनिंग के लिए आप अरिहंत देख लें। तो ये बात हो गई हमारी पार्ट ए की। अब हम देखते हैं पार्ट बी को। पार्ट बी जो हमारा सीडीपी और साइकोलॉजी वाला पार्ट है जिसके हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं, मेन है ये। तो सीडीपी और साइकोलॉजी के लिए तो जितना पढ़ेंगे कम ही कम है, क्योंकि इसका कुछ ये नहीं रहता कि थ्योरिकली बेस्ड ही क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ भी पूछ लेते हैं, कहीं से भी पूछ लेते हैं, कोई बुक ये भी नहीं है। तो आप नेट की बुक से कवर कर लें, जो भी नेट की Books हो या बी ए डी एल एड में आपने जो भी बुक से स्टडी की हो, तो ये कोई ऐसा पार्ट नहीं है कि एक बुक से हम कंप्लीट कर लेंगे। और बाकी आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा लें, उसके अकॉर्डिंग पता चल जाता है कि पेपर किस टाइप से आता है, किससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन से टॉपिक आपको कवर करने हैं, कौन से टॉपिक आपको छोड़ने हैं। बाकी इसमें बस जो ध्यान रखने वाला पार्ट है वो ये है कि जो आपका पार्ट ए है उसमें आपके फोर्टी मार्क्स लाने कंपलसरी हैं, अदरवाइज़ आपका पार्ट बी कवर नहीं होगा। ठीक है, तो ये हमने बात की है syllabus की, Books की। बाकी कोशिश करेंगे कल से आपको थोड़ा डेली मैथ्स करा दी जाए, मैथ्स हिंदी कवर करा दी जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.